Family Guru. साकार करें सपने अपने।
आज का पहला महा उपाय क्या है, अब आप ये जानिए। क्या आप चाहते हैं कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास हो, माँ लक्ष्मी आपके घर में रहे? तो एक लोहे के बर्तन में जल, चीनी, दूध और घी मिला लें। इसे पीपल के पेड़ की छाया के नीचे खड़े होकर पीपल की जड़ में डालें। थोड़ा सा ही करें, बस मन में श्रद्धा होनी चाहिए। इससे घर में स्थायी लक्ष्मी का वास होता है और इसको अमावस पे करें तो क्या बात। अब दूसरे महा उपाय का टाइम हो गया है, ध्यान से सुनिए। क्या पति पत्नी के बीच झगड़ा इतना बढ़ गया है कि कोर्ट जा पहुंचे हैं, किसी तरह से समझौता नहीं हो रहा है? आप भगवान गणेश की आराधना करें, उपासना करें, गणेश जी को लड्डू चढ़ाएं। गणेश जी प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। पति पत्नी के बीच आपसी मतभेद दूर करने के लिए अपना पलंग ईस्ट दिशा की ओर लगाएं। चाहे अलग-अलग रह रहे हों, फिर भी पलंग इस दिशा में ही रखें। इससे पति पत्नी में रिलेशनशिप और ज्यादा बेटर होंगे। अब आज का तीसरा महा उपाय जान लेते हैं। क्या घर में सुख समृद्धि नहीं है? बार-बार चैन खो जाता है। घर में सुख समृद्धि लाने के लिए एक मिट्टी के सुंदर से बर्तन में कुछ सिक्के लाल कपड़े में बांध कर रखें। इसके बाद बर्तन को गेहूं या चावल से भरकर घर में नॉर्थ वेस्ट में या वेस्ट में रख दीजिए। ऐसा करने से घर में पैसे की कमी नहीं रहती है। अब आज का चौथा महा उपाय जान लीजिए। क्या कोई पुरानी बीमारी है जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही है? तो गोमती चक्र को लेकर एक चांदी की तार में पिरोएं, पलंग के सिरहाने बांध दें, लेकिन डॉक्टर का इलाज जरूर जारी रखें। इलाज में कहीं कोई छेड़छाड़ ना करें। अब आज का पांचवा महा उपाय क्या है, ये जानने का वक्त आ गया है। क्या घर में पैसा ठहर गया है? ध्यान रखना है कि आपके घर में कहीं कोई नल लीक ना करता हो, लेकिन पानी टप टप अगर टपकता है तो पैसा भी जाएगा। आग पर दूध रखा है या चाय उबल रही है तो गिरनी नहीं चाहिए, वरना आमदनी से ज्यादा खर्चा होने की उम्मीद होती है।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।